यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आप लोगों को पता ही हो कि mp Jail prahari के फॉर्म भरना स्टार्ट हो गया है, notification आउट हो चुका है। notification 27 तारीख को आया है और आवेदन पत्र भरने की अंतिम तिथि है 10 अगस्त, यानी ज़्यादा दिन नहीं है। 27 4 दिन ये हो गए प्लस 8 दिन वो, यानी 12 दिन है आपके पास, केवल 12 दिन में फॉर्म भरना है। परीक्षा इसमें फ़ीस देख लीजिए, पाँच सौ साठ रुपये लगेगा, इसमें 500 ये दिया है, सत्तर रुपये एम पी ऑनलाइन चार्ज भी लगेगा। जनरल वालों के लिए पाँच सौ रुपये, पाँच सौ साठ रुपये लगेगा, प्लस एम पी ऑनलाइन चार्ज लगेगा। और S T S C O B C वालों के लिए दो सौ पचास रुपये प्लस एम पी ऑनलाइन चार्ज लगेगा। बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी निकला है दोस्तों। एमपी में इतने दिनों से वैकेंसी निकल रही थी, लेकिन शिवराज सरकार जब से आई है तो वैकेंसी का चालू हो गया है और एमपी पुलिस कांस्टेबल की भी आने वाली है। अब ये हम लोगों के पास इतना अच्छा मौका है, इसे हम लोगों को जाने नहीं देना चाहिए। इसमें आपका एग्ज़ाम डेट भी दे दिया है इन्होंने, 3 नवंबर में पेपर होगा। अभी ये अगस्त मान लीजिए आने वाला है। कम से कम आपके पास अभी 3 महीने हैं। 3 महीने बहुत होते हैं दोस्तों। 100 नंबर का पेपर होगा, इसमें बहुत है 3 महीने। अगर तैयारी करना चाहें तो तैयारी कर सकते हैं। इसमें जो है तो तीन, तीन नवंबर और 10 नवंबर दो पे अलग-अलग दिन होंगे, यानी प्रथम और द्वितीय 3 तारीख से 10 नवंबर तक एग्जाम होने के चांसेस हैं, क्योंकि डेट ही कंफर्म कर दी गई है, इसलिए कंफर्म है। सबसे बड़ी बात यह है कि इससे अच्छा मौका नहीं मिलेगा, ना तो निगेटिव मार्किंग कोई होती है ना कुछ। अब इसमें मैं आपको आगे सिलेबस वगैरह से बता देते हैं, देखते जाइए आप। पोस्ट इसमें कुल पोस्ट है दो सौ बयासी पोस्ट कुल है, जिसमें से जनरल वालों के लिए 105 पोस्ट है और ई डब्ल्यू एस वालों के लिए 11 पोस्ट, एस सी वालों के लिए 45, एस टी के लिए 56, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 76 पोस्ट। ये यहाँ जनरल वालों के लिए सबसे ज़्यादा पोस्ट है और रहती भी है। सबसे अच्छा मौका है ये आपके पास अगर आप भर्ती होना चाहते हैं। इसमें योग्यता केवल टेन प्लस टू लिया है, यानी आप केवल दसवीं पास होने चाहिए, दसवीं पास से ये ले रहे हैं। और इसमें फिजिकल जो है आपका एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर लंबाई है, तिरासी सेंटीमीटर सीना ले रहे हैं, ज़्यादा कुछ नहीं है, वही जो एमपी पुलिस में होता था। और ये आरक्षण के संबंधित है, ये हमारे काम का नहीं है। अब आइए सीधे हम आपको आपके सिलेबस में दिखा देते हैं। ये एज लिमिट यहाँ पर सामान्य वर्ग के लिए 18 वर्ष से 33 वर्ष तक, यानी जो 18 वर्ष पूरा कर चुके हैं और 33 इयर्स तक हैं, सामान्य वर्ग के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इतने अच्छा मौका बताइए। और अन्य पिछड़ा वर्ग एस टी एस सी वालों के लिए वो भी छूट है, उसमें 38 साल तक लिया है।
और आगे आपको हम बता दे रहे हैं इसमें क्या ज़रूरी है आपके लिए। आरक्षण से संबंधित परीक्षा, हाँ सबसे पहले आपको फॉर्म भरना होगा, इसके बाद आपका पेपर होगा लिखित परीक्षा, इसमें सौ नंबर का पेपर होगा, आपको सौ प्रश्न आएंगे, एक अंक प्रत्येक प्रश्न का रहेगा, नो निगेटिव मार्किंग, दो घंटे का पेपर होगा आपका। अब आपको हम सिलेबस बता देते हैं। ये फिजिकल है, इसमें 800 मीटर दौड़ होगी, दो मिनट पचास सेकंड पुरुष के लिए और महिलाओं के लिए चार मिनट चार मिनट सेकेंड चार मिनट जीरो सेकेंड में, यानी चार मिनट में। गोला फेंकना होगा आपको बीस फीट सात किलो दो सौ साठ ग्राम का गोला रहेगा। पंद्रह फीट इन महिलाओं में थोड़ा कम है। और आपको हम आगे बता रहे हैं क्या चाहिए इसमें ज़रूरी। सिलेबस बता देते हैं इसका। सिलेबस भरने, फॉर्म भरने के लिए ऑनलाइन आवेदन करना पड़ेगा। पहले प्रोफाइल बनानी होगी एमपी ऑनलाइन से, इसके बाद आवेदन होगा। आइए हम दिखा देते हैं सिलेबस आपको ये। और ये एग्ज़ाम सेंटर के बारे में जानकारी बताना चाहते हैं। एग्ज़ाम सेंटर केवल इसमें ज़्यादा नहीं है। फर्स्ट में भोपाल, इंदौर, जबलपुर, ग्वालियर, उज्जैन, नीमच, रतलाम, मंदसौर, सागर, सतना, हाँ अपना सतना भी है, खंडवा, गुना, दमोह, सीधी और छिंदवाड़ा और बालाघाट। इसमें रीवा सेंटर नहीं है, कोई बात नहीं, सतना और सीधी तो है ही। और आगे ये देखिए सबसे बड़ा जो इम्पोर्टेंस है, इसमें आपका पांच भागों में पेपर बटा रहेगा। इसमें सामान्य ज्ञान जिसको जीके कहते हैं वो आएगा बीस नंबर का, सामान्य Hindi ten plus two level की बीस नंबर की, सामान्य अंग्रेजी आएगी आपकी बीस नंबर की, सामान्य मैथमेटिक्स आएगा, सामान्य साइंस आएगा जो आप टेंथ और ट्वेल्थ में पढ़े हुए हैं, यानी पांच पार्ट में है और बीस बीस नंबर की ये आएंगे, बीस पंचे सौ हो जाएगा और सौ मार्क्स और सौ अंकों का रहेगी। इसमें स्पष्ट कर दिया गया है। अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप सत्ताईस तारीख से स्टार्ट हो गया फॉर्म और लास्ट डेट है बारह तारीख। तो आप सॉरी अगर बारह नहीं है इसकी लास्ट डेट, मैं बता रहा हूँ क्या बारह तारीख है, ठीक है कोई बात नहीं, बारह तारीख। तो अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो बिल्कुल अप्लाई करिए। आप फॉर्म अप्लाई करने के लिए भी संपर्क कर सकते हैं, आप फॉर्म भी अप्लाई हो जाएगा, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट वायरस यूट्यूब चैनल के माध्यम से आपको कॉन्टैक्ट नंबर दे दिया जाएगा, कॉन्टैक्ट नंबर करके संपर्क कर सकते हैं, फॉर्म भी अप्लाई हो जाएगा। वीडियो ज़रूर पसंद आएगी, इसको शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब बेल आइकन दबाइए, क्योंकि मैं इसी तरह आगे नेक्स्ट वीडियो बनाने वाला हूँ कि ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरे और इसके सिलेबस के बारे में डिटेल जानकारी देने वाला हूँ। इसलिए अगर वीडियो का शेयर और सब्सक्राइब बेल आइकन को कर लीजिएगा तो अच्छा रहेगा।